Hey hello everybody, welcome back with a new video. मैं अरविंद सिंह एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं हम सबके यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Technical Avi. गाइज आज की वीडियो आप लोगों की रिक्वेस्ट पे होने वाली है। बहुत सारे लोगों ने मुझसे क्वेश्चन पूछा trading View एप्लीकेशन के बारे में। तो भाई दावा ये किया जाता है कि ये जो एप्लीकेशन है ये हमें ट्रेंड्स को ढूंढने में मदद करती है, मतलब कि मार्केट की डायरेक्शन क्या हो सकती है, इसका प्रिडिक्शन काफ़ी हद तक इस एप्लीकेशन से पॉसिबल है। चलिए पता करते हैं कितनी सच्चाई है इस दावे में और कितना झूठ है। ये एप्लीकेशन मैंने ऑलरेडी डाउनलोड की हुई है और अब मैं इसे करता हूं ओपन। तो जैसे ही मैं इसे ओपन करता हूं कुछ इस तरीके का इंटरफेस मेरे सामने खुल के आता है और यहाँ पे आप देखेंगे सबसे ऊपर ही ऊपर लिखा है वॉच लिस्ट। वॉच लिस्ट का मतलब है यहाँ से आपको सारी कम्युनिटीज़ के पेयर्स मिल जाएंगे। नीचे अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो देखेंगे गोल्ड का भी एक ऑप्शन है। तो यार यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर पे एक प्लस का निशान आप देख पा रहे हैं। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप कोई भी सिंबल को सर्च कर सकते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल मैं सर्च करता हूँ जीबीपी। ओके, तो यहाँ पे देखेंगे जीबीपी के साथ जो भी सिस्टम है इनके एप्लीकेशन के अंदर वो सब कुछ सर्च रिजल्ट्स में आ जाता है। ओके, कुछ काम का नहीं है। हम बात करेंगे एक नॉर्मल यूजर्स की तरफ से। तो आ, मुझे जो ऑप्शन मिल जाता है एक चार्ट का ऑप्शन मिल रहा है। ठीक है, जैसे मैं इस चार्ट के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा तो भाई कुछ इस तरीके का चार्ट मेरे सामने खुल के आता है। और यहाँ पे फ़िलहाल जो करेंसी सेलेक्टेड है D X Y, okay I don't know, पहले बार पहली बार सुना है मैंने ये करेंसी। ओके ओके, तो एक काम करते हैं, इसको हम चेंज कर लेते हैं और देखते हैं चेंज होता कहाँ से है। ओके, मैं U S D J P Y पे मैंने क्लिक कर लिया। ओके, तो यहाँ पे ये करेंसी पेयर चेंज हो चुका है। अब देखते हैं यहाँ पे ट्रेंड को एनालाइज कैसे कर सकते हैं। और जहाँ तक कि मुझे दिख रहा है नीचे एक इंडिकेटर लगा रखा है इन लोगों ने और काफ़ी हद तक ये मैच करता है हमारे ऑसम ऑक्सीलेटर का जो इंडिकेटर है उससे, जो आपको बैनमो और ओलिम जैसी एप्लीकेशंस में भी मिल जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे इस चीज़ का मुझे नहीं लगता कि कोई यूज़ है। और उसके बाद अगर आप ऊपर जाते हैं एप्लीकेशन में तो यहाँ पे जज करने के लिए आपको काफ़ी सारे टूल्स दिए हुए हैं। हालांकि ये एप्लीकेशन मेरे लिए भी उतनी ही नहीं है जितनी आप लोगों के लिए है। तो भाई अगर कुछ भी गड़बड़ होती है वीडियो के अंदर तो माफ़ कर देना भाई समझ के, क्योंकि ये जो रिव्यू मैं दे रहा हूँ ना ये यार आ, मैं अगर पहले यूज़ करके देता तो उतना मज़ा नहीं आता इस रिव्यू में, क्योंकि मैं एक यूज़र पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से रिव्यू देना पसंद करता हूँ। अगर मैं एक यूज़र हूँ, फर्स्ट टाइम इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रहा हूँ, तो मेरे क्या रिएक्शंस होंगे टूवर्ड्स this application, क्या मैं इसको लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ करूँगा और इस एप्लीकेशन का फर्स्ट इंप्रेशन मेरे ऊपर क्या पड़ेगा एज ए यूज़र। तो भाई इसी बात पे लाइक कमेंट शेयर कर देना। अगर आप Telegram पे नहीं जुड़े हो तो यार अभी जुड़ जाओ। फॉरेक्स, फिक्स टाइम ट्रेडिंग और क्रिप्टो ट्रेडिंग से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर बिल्कुल नए हो, और अगर पुराने हो वीडियोस देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते ना, तो भाई प्लीज़ यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। आपको इस चैनल से बढ़िया सर्विसेज कहीं नहीं मिलने वाली है, तो मेक श्योर यार बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो यहाँ पे बहुत सारे टूल्स हैं और ये काफ़ी सिमिलर टूल्स हैं। अगर मैं जाता हूँ ओलिम्प और बायनमो में, they are like like similar tools. अब यहाँ पे देखो ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने का मुझे एक टूल मिल जाता है। ओके, तो यहाँ पे मैं ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर सकता हूँ। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ से ड्रॉ करनी स्टार्ट करनी है, तो जस्ट ए सेकेंड, तो मैंने ट्रेंड लाइन को सेलेक्ट किया, ऊपर से मैंने लाइन का टाइप जो है वो सेलेक्ट किया कि मुझे कितनी लेनी है, एंड यहाँ से मैं इसे ड्रॉ कर सकता हूँ। तो यार ये जो सेम फीचर है ये मुझे मिल जाता है ईजीली ओलिम्प में, पैनमो में। तो भैया मैं ये एप्लीकेशन क्यों यूज़ करूँ, मुझे कोई फ़ायदा नहीं दिख रहा है। उसके बाद चलिए ये ये वाला तो है, हटा देते हैं इसको एक बार के लिए, फ़िलहाल डिलीट करते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाते हैं कुछ जैम बॉक्स और लाइक मतलब ये भी एक टूल ही है जो हम यूज़ करते हैं हम ट्रेंड को हमारे जो ड्रॉ करने के लिए ग्राफ पे कि ट्रेंड को रिकॉग्नाइज कैसे करें। लेकिन यार आ, कुछ ज़्यादा यूज़फुल नहीं है क्योंकि लोग ज़्यादा यूज़ करते नहीं हैं। यहाँ पे देखेंगे आप रेक्टेंगल ड्रॉ कर सकते हो ताकि आपको थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगे अबाउट ट्रेंड्स। मतलब कहने का मतलब ये जो सारे के सारे ट्रेंड्स हैं ये सारे के सारे सिमिलर टूल्स हैं, ठीक है। आ, कहने का मतलब है ये टूल्स आपको इजीली कहीं भी मिल जाएंगे और किसी भी चार्ट पे मिल जाएंगे, एम टी फोर पे भी मिल जाएंगे मेरे भाई। तो आ, मुझे समझ नहीं आया, ये कुछ नया है आ, लेकिन इतना भी मज़ेदार नहीं है आ, जितना मैंने सोचा था। Okay, U S D J P Y पे मैंने क्लिक कर दिया है। यहाँ पे मैग्नीफाइंग ग्लासेस है, आप इसको ओहो भाई एक नेक्स्ट लेवल पे जूम कर सकते हो, लेकिन इसका क्या फ़ायदा जूम करने का। ओके, आ, कोई बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल ट्रेडर्स होंगे जिनको शायद इसकी ज़रूरत पड़े, but I don't think so कि मुझे इसकी ज़रूरत पड़ेगी अगर मैं ट्रेडिंग करता हूँ तो। और अब आते हैं नीचे, तो नीचे की जो यहाँ पे इन्होंने जो स्ट्रैटेजी अप्लाई कर रखी है वो सिंपली ऑसम ऑक्सीलेटर की स्ट्रैटेजी है, जो कि I don't think so कि आपको आ, सिर्फ यहीं मिलेगी, नहीं आपको हर एक जगह पर मिल जाएगी। तो that is not a big deal. हो सकता है ये जो स्ट्रैटेजी है माइट बी चेंज हो ऑसम एक्सीलेटर से, बट यार जो भी लोग trading view एप्लीकेशन डाउनलोड करके यूज़ कर रहे हैं या सोच रहे हैं कि यार इसको मैं डाउनलोड करूं और माइट भी ये मुझे ट्रेंड्स को बता देगा कि ट्रेंड किस डायरेक्शन में जाने वाले हैं, U S D J P Y अब ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, I don't think so कि ऐसा होने वाला है। तो एक चीज़ करो, अगर आप सोच रहे हो इसको यूज़ करने की तो मेरा ओपिनियन है, ठीक है, पहली बात बता देता हूँ, वीडियो के अंदर जो ओपिनियन है वो मेरा ओपिनियन है, हर एक इंसान का थॉट प्रोसेस अलग होता है। और जैसा कि मैं समझा समझा के लोगों को थक चुका हूँ कि जो अपना इन्वेस्टमेंट रहता है उसका कम से कम पार्ट यूज़ किया करो ट्रेड लेने के लिए। आप पूरा ही इन्वेस्टमेंट आपका यूज़ कर लोगे तो बहुत बड़े लॉस में चले जाते हो। और मैं आप लोगों को ये भी समझा के थक चुका हूँ कि यार गाइज कभी भी ना ट्रेडिंग में पैसा उधार लेके मत यूज़ करो, क्योंकि ट्रेडिंग बहुत ही रिस्की बिजनेस होता है। वी कान प्रॉमिस you कि आपको वो पैसा वापस मिलेगा, आपने अपना पैसा लगाया तो वो जा भी सकता है। सो गाइज अब कुछ और टूल्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पे एक बटन मिलता है मुझे कंपेयर का, तो यहाँ पे मैं कंपेयर में काम करता हूँ, इसको एस पी हंड्रेड फाइव हंड्रेड से कंपेयर करके देखता हूँ और देखते हैं कि क्या है। ओहो भाई ये वाला टूल मुझे काफ़ी पसंद आया फ़िलहाल, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे आप एस पी फाइव का जो चार्ट है वो तो यहाँ पे नहीं दिख रहा, लेकिन एक ट्रेंड लाइन दिख रही है रेड कलर की, जो कि उसके ट्रेंड को शो कर रही है। मतलब आप दो चार्ट को कंपेयर कर सकते हो, लेकिन ये भी एक बिगिनर के लिए ज़रूरी नहीं है और एक एडवांस लेवल के बंदे के लिए भी इतना ज़रूरी टूल नहीं है। I don't, मुझे लगता नहीं है कि ये टूल नॉर्मली लोग यूज़ करेंगे, क्योंकि जब आप ट्रेड लेते हो तो आई डोंट थिंक सो वहाँ पे आपको ये टूल कभी यूज़ करने का दिमाग में आया होगा कि मैं दो चार्ट को कंपेयर करूँ। हालांकि आपने ये ज़रूर सोचा होगा कि आप दो प्लेटफॉर्म को कंपेयर करो, यानी कि अगर आप ट्रेड लेते हो एक, एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म में, तो आप ये सोचो कि आप दूसरे प्लेटफॉर्म में ट्रेड लेके उस दोनों को प्लेटफॉर्म को कंपेयर करो, तो ये तो आपने ज़रूर सोचा होगा। गाइज यहाँ पे ऊपर आप देखेंगे तो एक इंडिकेटर्स का सेक्शन मिल रहा है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो भाई ये क्या चीज़ें हैं, बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं। तो मैं किसी एक इंडिकेटर पे क्लिक करता हूँ, भाई क्लिक क्यों नहीं हो रहा? ओके ओके मैंने क्लिक कर दिया, बट इसको अप्लाई कैसे करेंगे? ओके थर्टी डेज़ का फ्री ट्रायल, बट मुझे अभी नहीं चाहिए तीस दिन का फ्री ट्रायल। अगर आप लेना चाहें तो भाई ले लेना, और उसके बाद होगा क्या, उसके बाद आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा। <laughs> क्यों भाई क्यों पे करें, तुम ऐसा दे क्या रहे हो जो हमें यूज़ करें इसको। उसके बाद यहाँ पे देखोगे आप टेम्पलेट्स में, तो टेम्पलेट्स में आपको मिल जाते हैं कुछ डिफ़ॉल्ट स्ट्रैटेजीज। कूल ना भाई, मूविंग एवरेज की स्ट्रेटजी इन्होंने अप्लाई की हुई है, करेक्ट भाई मज़ा आ गया। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे आप अलर्ट रिप्ले के भी ऑप्शंस मिलते हैं। देखो भाई एक चीज़ बता देता हूँ, ये जो एप्लीकेशन है ना, इसमें मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से ये आपके लिए ज़रूरी नहीं है ट्रेड लेने के लिए, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो चाहते हैं कि उनको ऑप्शंस मिलें और यूज़ कर सकते हैं इस एप्लीकेशन को। लेकिन मेरा मानना है कि आप ट्रेंड को समझने के लिए इस एप्लीकेशन की हेल्प लेने के लिए आप पैसे क्यों पे करोगे यार। यहाँ पे तीस दिन का फ्री ट्रायल अगर आप लेते हो तो उसके बाद आपको पैसा देना पड़ेगा, तो आई डोंट थिंक सो कि आपको पैसा देने की ज़रूरत है। अगर आपको ट्रेंड को देखना ही है कि आप ट्रेंड को कैसे जज कर सकते हो, तो आप हिस्टोरिकल डेटा पे जा सकते हो। Historical data is a best tool. आप प्राइस रेंज पे जा सकते हो, आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस यूज़ कर सकते हो। आप बहुत अच्छी स्ट्रैटेजीज होती हैं, आपको मार्केट को हेल्प करती हैं। नीचे आप देखेंगे एक आइडियाज़ का ऑप्शन आ रहा है जहां पे आपको मार्केटिंग न्यूज़ मिल जाती है, जो कि आपको ईजीली किसी भी वेबसाइट पे मिल जाएगी। अगर आप गूगल पे टाइप करोगे तो भी आपको मिल जाएगी। उसके बाद न्यूएस्ट और फॉलोइंग भी आता है, मतलब यहाँ पे आप फॉलो भी कर सकते हो, जो कि आपको अच्छा लगता है कि भाई इसकी न्यूज़ मुझे रोज़ देखनी है समथिंग। और प्रोफाइल वाले सेक्शन पे तो प्रोफाइल आएगी। तो भाई ये था इस ऐप का पूरा कच्चा चिट्ठा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। गाइज लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना वीडियो देखने के बाद, और एक्साइटिंग वीडियोस के लिए stay tuned with our channel and thank you so much guys for watching this video till the end.